Hey the lovies, how are you? कैसी है मेरी लवीज आर्मी, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। आज बहुत सारे लोगों का सुबह सुबह से मैसेज आया है कि मैम आज तो ट्रिपल टू पोर्टल है, तो आज हमें क्या करना चाहिए। बहुत सारे क्वेश्चंस आज मेरे पास आए हैं, तो मैं आपके लिए आज एक जनरल एंजल की रीडिंग्स करने वाली हूँ। एंजल्स का आज के दिन आपके लिए क्या मैसेज है, क्या गाइडेंस है। और आज ये स्पेशल डे है और साथ ही साथ आज सेंट एक्सपेडाइट का भी डे है, तो आज मैं आप लोग के लिए एक स्पेशल मेडिटेशन रात को लेकर आने वाली हूँ, जिसको हम सब लोग मिलकर करेंगे अपनी मल्टीपल मैनिफेस्टेशन के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं, रीडिंग्स करते हैं, एंजल्स का गाइडेंस लेते हैं और जानते हैं कि हमारे लिए डिवाइन का क्या मैसेज है। ध्यान रखिए रीडिंग्स जनरल है, हो सकता है आपको रेजोनेट करे, हो सकता है आपको रेजोनेट ना करे, लेकिन अगर आपको मेरी जनरल रीडिंग्स पसंद आती हैं, इलेवन इलेवन मॉर्निंग रीडिंग्स पसंद आती हैं, लॉ ऑफ अट्रैक्शन की रेमेडीज़ पसंद आती हैं, तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले वीडियोस आप तक सबसे पहले मिलेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं रीडिंग्स। और हाँ, प्लीज़ मुझे अपना सपोर्ट दें क्योंकि मुझे उसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं एंजल्स का गाइडेंस मेरी लावीज आर्मी के लिए क्या है। डिवाइन गाइड करें, मेरे व्यूअर्स को गाइड करें, एंजल्स गाइड्स करें, हमारे स्पिरिट गाइड्स हमें गाइड करें और बताएं कि एंजल आज पोर्टल वाले दिन मेरे व्यूअर्स के लिए, लावीज आर्मी के लिए क्या मैसेज है। एक और बात बता देती हूँ, इस बार का फुल मून बहुत स्पेशल होने वाला है, बहुत स्पेशल होने वाला है। साल का सबसे स्पेशल फुल मून होता है, इसको बिल्कुल भी मिस ना करें क्योंकि इस बार फुल मून मैं आप लोग के लिए बहुत सारी चीज़ें लेकर आने वाली हूँ। खैर उसके लिए अभी टाइम है, पर देखते हैं कि डिवाइन का आपके लिए क्या मैसेज है। पहला कार्ड जो आ गया है that is six of pentacles, that's great. दूसरा कार्ड जो मेरे पास आया है that is page of swords. नए कार्ड्स कितने अच्छे लगते हैं ना, एकदम न्यू न्यू लगते हैं। <laughs> चलिए गाइड करें, मेरे व्यूअर्स को गाइड करें डिवाइन और उनको बताएं। Okay, we have queen of swords. दो कार्ड्स और निकालूंगी मैं आप लोगों के लिए। Okay, we have five of pentacles और एक और कार्ड निकालूंगी last, that is ten of swords. ठीक है, बॉटम डेक भी देख लेते हैं क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट है। That is, अरे वाह, टू ऑफ कप्स का कार्ड आ गया है। वेरी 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 पॉजिटिव। ये बॉटम डेक का मैसेज ही सबसे इंपॉर्टेंट होता है और यही मैसेज आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा फेवरेबल, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव आ गया है। I am very happy for all of you. जो भी ये रीडिंग्स देख रहे हैं आज, मैं आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा खुश हूँ। क्लेम करो रीडिंग्स को, बहुत जल्दी एक रिकन्सिलेशन और एक रीयूनियन आप देखने वाले हो। तो मैं यहाँ रख देती हूँ ये वाला भी कार्ड बॉटम डेक का क्योंकि वो भी इम्पॉर्टेंट है।
चलिए अब देखते हैं। या आई होप अब आप लोग को कार्ड्स बहुत क्लियरली बहुत अच्छे से दिख रहे होंगे। आप लोग की एनर्जीज को देखकर मुझे ये चीज़ तो बहुत ज़्यादा समझ में आ रही है कि आज पोर्टल वाले दिन ANGELS आपको एक बहुत ही अच्छी ब्लेसिंग की तरफ पहुंचा रही हैं। आपके फिनेंसेस मुझे बहुत बढ़िया होते दिख रहे हैं, आपकी करियर लाइफ मुझे बहुत बढ़िया होते दिख रही है। साथ ही साथ ये भी बोल सकती हूँ कि आपकी लाइफ में एक अच्छा रिकन्सिलेशन, एक रीयूनियन बहुत जल्दी होने वाला है। आपका पर्सन भी आपके लिए बहुत ज़्यादा सोच रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं आप चीज़ों के लिए बहुत ज़्यादा सोचते हो और ये चीज़ें वही हैं जिन्होंने आपको एक समय पे बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन, एक समय पर बहुत ज़्यादा दुख दिया है। ऐसा क्यों दिख रहा है कि डिवाइन आपको हमेशा एक बहुत प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। नो मैटर आप अपनी लाइफ में कितनी भी बड़ी प्रॉब्लम में क्यों ना आ जाओ, एक प्रोटेक्शन आपको ANGELS का बहुत ज़्यादा मिलता है। कितनी भी बड़ी प्रॉब्लम क्यों ना हो आपकी लाइफ में, आपके पास एक ऐसा आउटकम आता है जो आपको हमेशा सेफ, हमेशा प्रोटेक्टेड फील कराता है, जिससे कि डिवाइन हमेशा आपके फेवर में काम करता है। कुछ बातें ऐसी भी हैं जिनकी वजह से आप बहुत हर्ट हो, कुछ पास्ट के एक्सपीरियंसेस ऐसे हैं जिन्होंने आपको बहुत ज़्यादा दुख दिया है, जिन्होंने आपको बहुत परेशान किया है, जिनकी वजह से आप आने वाले टाइम के लिए भी डरते हो कि वो समय वापस से ना आ जाए। जो पास्ट में सारी गलतियाँ, जो पास्ट में सारा हर्ट मुझे मिला है, कहीं वो चीज़ वापस मेरे साथ ना आ जाए, कहीं फिर से मैं हर्ट ना हो जाऊँ, कहीं फिर से वो जो लोगों ने मेरे साथ गलत किया है वो चीज़ वापस रिपीट ना आ जाए। एक आपके अंदर चीज़ों का डर है। अगर नए रिलेशनशिप में भी जाने की कोशिश करते हो, नई जॉब में भी जाने की कोशिश करते हो, तो सबसे पहले माइंड में एक डर, एक नेगेटिविटी अपने आप बनने लग जाती है कि क्या वो चीज़ मेरे लिए बेटर होगी, क्या वो चीज़ मुझे अच्छे आउटकम पर ले जाएगी। और इस डर की वजह से कभी-कभार आपकी किसी प्रकार से लोगों के साथ बहसबाजी भी हो जाती है, डर भी बन जाता है, परेशानियां भी फील हो जाती हैं और जो अच्छी चीज़ें होने वाली होती हैं ना, उसमें हम डर जाते हैं। लेकिन मैंने जैसा आपको बताया, आप बहुत लकी हो कि ANGELS आपको हमेशा प्रोटेक्ट करती हैं। आपने अगर ये रीडिंग देखी है, अगर ये मैसेज आज पोर्टल वाले दिन आप तक पहुंचा है, तो कमेंट ज़रूर करें, I am always protected, I am always protected. आज आप ये कमेंट करके ज़रूर जाएं, क्योंकि मेरे को बहुत अच्छा लगता है जब मैं व्हाट्सएप पर ये मैसेजेस रीड करती हूँ कि आपकी रीडिंग्स बहुत हेल्प करती है। मेरा दिल इतना खुश हो जाता है कि ये जो मेहनत मैं कर रही हूँ ये मेरी लवीज आर्मी को एक सक्सेस दिला रही है। तो थैंक यू सो मच उस चीज़ के लिए। टाइम लगता है रीडिंग्स करने में, बहुत एनर्जी भी लगती है, लेकिन अगर इस एनर्जी से किसी का अच्छा हो रहा है, किसी को अच्छी गुड न्यूज़ मिल रही है, तो मैं उसके लिए हमेशा सबसे आगे खड़ी हूँ, उसके लिए हमेशा मैं एक प्रोटेक्शन देने के लिए खड़ी हूँ। और मेरी एंजल भी आपको यही बोलती हैं, no matter whatever the situation is, you are very lucky. आप बहुत लकी हो कि चीज़ें आपके पास आती हैं। करोड़ों बिलियन हज़ारों लोग इस दुनिया में, लेकिन अगर आपको ये जनरल गाइडेंस पहुंचता है तो कहीं ना कहीं ये मैसेज यूनिवर्स ही आपको देते हैं कि आप इस चीज़ को एक्सेप्ट करें। बोलने वाले बहुत लोग हैं, गलत करने वाले बहुत लोग हैं, लेकिन हमें अपनी एनर्जी पर वर्क करना है और जब इतना बड़ा प्रोटेक्शन हमें डिवाइन पहुंचा रहा है तो गल परेशानी किस बात की। थोड़ा अपना वे ऑफ लिविंग ना चेंज करो, थोड़ा डरो मत चीज़ों से। आपके अंदर थोड़ा फियर भरा है चीज़ों का, कैसे चीज़ें हो पाएंगी, कैसे चीज़ें आगे बेटर होंगी। लेकिन देखो आप कितनी भी मेहनत क्यों ना करो, एक फेवरेबल आउटकम की तरफ तो आप बहुत जल्दी पहुंचने वाले हो। और ये आउटकम ऐसा है कि आपको बहुत सारी खुशियाँ, बहुत सारे फिनेंसेस, मतलब you know एक ऐसी सिचुएशन है कि आप जो भी चाहते हो यूनिवर्स से, जो भी मांगना चाहते हो वो यूनिवर्स आपको ईजिली देते हैं, बट उसको रिसीव करने के लिए भी आपको अंदर से खुश रहना पड़ेगा, आपको अंदर से रेडी रहना पड़ेगा। बस थोड़े अपने पास्ट के ग्रजेस, पास्ट की प्रॉब्लम्स, पास्ट की परेशानियों को let go करो to receive something new in your life, क्योंकि टू ऑफ कप्स का कार्ड ने पहले ही इंडिकेशन दे दिया है। जो भी आप डिज़ायर करते हो, जो भी आप चाहते हो, वो आपको अनएक्सपेक्टेड मैनर में एक ब्लेसिंग की तरह मिलेगा तो, लेकिन वो आपको तभी मिलेगा जब आप उसके लिए रेडी हो। अगर आप अभी भी वो पास्ट के ग्रजेस को लेके परेशान हो या उसके बारे में सोच रहे हो तो फिर ये चीज़ बिल्कुल भी मत सोचना कि ये मैं रिसीव करूँगा। बहुत सारे लोग मैनिफेस्टेशन टेक्निक करते समय भी ये सोचते हैं, इस डाउट के अंदर भरे रहते हैं, इस परेशानी में भरे रहते हैं, तो जो चीज़ आने वाली होती है, जो ब्लेसिंग्स वो रिसीव करना चाहते हैं, वो उसको भी नेगेटिव वे में लेते हैं। क्यों? क्योंकि वो फियर, वो डर अभी भी इंसान के अंदर भरा है, तो वो आगे कैसे बढ़ेगा। सो, आपके लिए एक सबसे इंपॉर्टेंट मैसेज तो मैंने यहाँ पर बता ही दिया है जो अभी आपने सुना है। अब चलिए देखते हैं, थोड़ा ANGELS का भी गाइडेंस लेते हैं और देखते हैं कि ANGELS आज के दिन आपको क्या एक स्पेसिफिक मैसेज देना चाहती हैं। ANGELS के बारे में देखते हैं वो आपको क्या मैसेज देना चाहती हैं। एवरी डे आप इलेवन इलेवन देखते हो, बहुत सारे एंजल नंबर्स देखते हो, लेकिन हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसका मीनिंग हमारे लिए क्या निकल कर आ रहा है। चलिए देखते हैं कि ANGELS का आप लोगों के लिए इस सिचुएशन में क्या मैसेज है। चलिए देखते हैं ANGELS का आप लोगों के लिए इस सिचुएशन में क्या मैसेज है, जिसका क्वेश्चन आपने अपने मन में, जिसका क्वेश्चन आपने अपने अंदर रखा हुआ है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सिर्फ थ्री कार्ड्स निकालूंगी मैं, ज़्यादा कार्ड्स नहीं निकालूंगी क्योंकि मैं ज़्यादा लॉन्ग रीडिंग्स नहीं करूंगी, आप लोग का ज़्यादा टाइम नहीं लूंगी। पहला कार्ड आया है वेट, दैट्स ग्रेट। दूसरा कार्ड आया है देयर इज समथिंग बेटर। ये तो मैं पहले कार्ड से ही समझ गई थी क्योंकि आपके पास इंडिकेशन बहुत आया है। Ask for help from others. Okay, देखो कितनी चीज़ रेजोनेट हुई है जो हमने पहले ही कार्ड्स में देखा था। बॉटम डेक पे भी लिखा हुआ है that is look for a sign, मतलब ये एक इंडिकेशन आपको मिल रहा है। किसी से हेल्प मांगिए, कोई आपकी हेल्प करना चाहता है, कोई आपकी अनएक्सपेक्टेड वे में हेल्प करके आपको एक जोन पर ले जाएगा जो आप बहुत समय से डिज़ायर कर रहे हो। जब मैंने पहले वाले कार्ड रीडिंग करी थी तो मैंने आपको ये बात बताई थी कि आप रिसीव बहुत कुछ कर सकते हो। जहाँ पर सिक्स ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड था, टू ऑफ कप्स का कार्ड था, जिसने हमें इंडिकेशन दिया था कि आप अनएक्सपेक्टेडली अपनी लाइफ में कुछ ना कुछ रिसीव करोगे, लेकिन उसके लिए भी आपको रेडी रहना है। सेम देखो यहाँ पर आ गया है कार्ड। थोड़ा वेट करो, रश मत करो, भागो मत चीज़ों के पीछे। थोड़ा अगर आपने वेट किया तो ये टाइम आपको उस जगह पर लेकर जाएगा जिसका आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। There is something better in your life. आप ना बहुत थोड़ा से में ही खुश हो रहे हो, आपको ऐसा लग रहा है बस इतना ही हो जाए और बस मैं तो इतना ही चाहता हूँ और मुझे कुछ नहीं चाहिए। बट डिवाइन का इंडिकेशन देखो क्या है, कुछ बहुत अच्छा, कुछ और एक्सपेक्टेड, सॉरी अनएक्सपेक्टेड जो आपने सोचा था आप उस तरफ पहुँचने वाले हो। थोड़ा साइंस को समझो, आपके इंट्यूशन के फॉर्म में, आपके ड्रीम्स में, आपके आसपास बहुत सारे सिग्नल साइंस आपको डिवाइन दे रहा है, उसको आपको समझने की ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि you never know उसके थ्रू डिवाइन आपको एक स्पेसिफिक बहुत अच्छा मैसेज पहुंचाए। तो अब जब भी कोई रेमेडीज रिचुअल्स करो या कहीं पर भी रहो, थोड़ा अवेयर रहो, क्योंकि कुछ ना कुछ प्रकार के साइंस आपको एक अच्छे आउटपुट पर, एक अच्छी जगह पर पहुंचा रहे हैं। तो आज पोर्टल की रीडिंग्स बहुत फेवरेबल रही है। रात को आठ बजे, आठ नौ बजे के बीच में मैं आप लोगों के लिए आज के दिन के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट मेडिटेशन लाऊंगी फॉर your wish. इन दिनों को, ऐसे दिन बहुत कम आते हैं साल में, लेकिन अगर हमने इनको बहुत पॉजिटिव एनर्जी के साथ यूज़ करें तो लाइफ को मिरेकल से भर देते हैं। राधे राधे।